गोंदिया जिले के देवरी शहर की एक्सिस बैंक की शाखा बैंक ने ग्राहक देवरी निवासी प्रमोद रोकड़े का खाता था, लेकिन लॉकडाउन के दौरान बैंक में लेन देन नहीं किए जाने के चलते मिनिमम बैलेंस नहीं होने के कारण ग्राहक के खाते से लगभग तेरह हजार की कटौती बैंक द्वारा कर ग्राहक को चूना लगाया गया। इस संदर्भ में रोकड़े द्वारा जानकारी दी गई कि 30 जनवरी को उन्होंने अपने खाते में 20,000 ऑनलाइन जमा किए थे, लेकिन उनके खाते में मात्र सात हजार आठ सौ बावन ही जमा होने का संदेश मिला, जिस पर 1 फरवरी को बैंक द्वारा बताया गया कि मिनिमम बैलेंस न होने तथा विभिन्न चार्जेस के चलते कटौती की गई तथा इस संदर्भ में बैंक व्यवस्थापक द्वारा राशि वापस करने में असमर्थता व्यक्त की। विशेष है कि बैंकों द्वारा खाते शुरू करने के समय विभिन्न योजनाओं, बीमा पॉलिसी, क्रेडिट कार्ड, कम ब्याज व सेवा शुल्क नहीं लगाने के सजबाग दिखाकर खाते खुलाए जाते हैं। जब खाता खुलाया जाता है तो विभिन्न चार्जेस के नाम उनके खातों से राशि की कटौती कर ग्राहकों को चूना लगाया जा रहा है। एक और तो corona संक्रमण के दौरान लॉकडाउन के चलते धंधा ठप हो चुके हैं, लोगों की कमाई बंद हो चुकी है, उस पर भी बैंकों द्वारा इस प्रकार ग्राहकों को लूटने का धंधा खूब चल रहा है, जिससे उनका एक्सिस बैंक से भरोसा उठने लगा है। इस संदर्भ में बैंक व्यवस्थापक तायड़े से जानकारी प्राप्त करने पर उन्होंने बताया कि मिनिमम बैलेंस की जानकारी हम नहीं दे सकते तथा काटी गई राशि मुख्यालय में भेज दी गई है, जो वापस नहीं हो सकती है।